नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋतिक बोथरा और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि विश्वविद्यालय ने बिना एग्जाम कराए दोस्तों फाइनल ईयर के विद्यार्थियों को भी प्रमोट करने का निर्णय ले लिया है। बैक पेपर वाले स्टूडेंट्स को भी दोस्तों प्रमोट किया गया है। यूजीसी की गाइडलाइंस को दरकिनार करते हुए विद्यार्थी हितों को देखते हुए दोस्तों ये फैसला लिया गया है। हम अन्य विश्वविद्यालयों से भी दोस्तों यही दरख्वास्त करते हैं कि वो भी विद्यार्थी हितों में जल्द से जल्द फैसला ले, कौन सा विश्वविद्यालय और उसने क्या निर्णय लिया है और अन्य विश्वविद्यालय के जो भी स्टूडेंट्स हैं दोस्तों उनके लिए भी क्या बड़ी अपडेट है कि क्या उनकी यूनिवर्सिटी भी ऐसा कर सकती है। पूरी न्यूज़ में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं और वो ऑफिशियल दोस्तों मैं आपको नोटिस भी दिखाने वाला हूं जो इन्होंने रिजल्ट को लेकर के जारी किया है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपने चैनल Garima Bothara को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा दीजिए जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपके पास पहुंचे सही हुआ सटीक न्यूज। ये देखिए दोस्तों, इस यूनिवर्सिटी ने बिना एग्जाम कराए जारी किया फाइनल रिजल्ट, बैक पेपर वाले भी किए गए पास। ये दोस्तों देख सकते हैं आप 80-20 के फॉर्मूले पर असेसमेंट और असाइनमेंट पर बनाया रिजल्ट। बैक पेपर वाले छात्रों को भी बिना एग्जाम पूरी कराई गई है डिग्री। कोरोना संक्रमण के छात्रों के हितों का हवाला देते हुए यूजीसी गाइडलाइन को दरकिनार कर दिया गया है। पश्चिम बंगाल की टेक्निकल यूनिवर्सिटी ने बिना एग्जाम कराए यूजी और पीजी कोर्स के फाइनल सेमेस्टर का रिजल्ट जारी कर दिया है। यूनिवर्सिटी ने मौजूदा सेमेस्टर के असेसमेंट और असाइनमेंट के 80 और 20 प्रतिशत के फॉर्मूले को आधार बनाकर रिजल्ट जारी किया है। बैक पेपर वाले छात्रों को भी बिना एग्जाम डिग्री ग्रेस मार्क्स के साथ डिग्री है वो पूरी करवाई गई है। 80-20 का दोस्तों जो फॉर्मूला है वो ये है कि जो 80 प्रतिशत जो आपको नंबर है वो आपके पिछले कक्षाओं में जो आपके नंबर आए हैं उसके आधार पर दिए जाएंगे और जो 20 परसेंट नंबर है दोस्तों वो आपको असाइनमेंट्स के आधार पर दिए जाएंगे। ये देख सकते हैं पश्चिम बंगाल की मौलाना अब्दुल कलाम आजाद कलाम यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी, पूर्ववर्ती पश्चिम बंगाल यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी ने मानव संसाधन विकास मंत्रालय और गृह मंत्रालय के निर्देशों को मौजूदा परिस्थितियों में लागू करना उचित नहीं समझा। MAKAUT ने 6 जुलाई को जारी यूजीसी की गाइडलाइन के तहत फाइनल सेमेस्टर के एग्जाम नहीं कराए हैं। यूनिवर्सिटी ने यूजीसी की गाइडलाइन से पहले 30 जून को फाइनल सेमेस्टर के छात्रों को रिजल्ट का जो फॉर्मूला लागू करने के आदेश जारी किए थे उसी के तहत दोस्तों ये रिजल्ट जारी कर दिया गया है। ये देख सकते हैं यूनिवर्सिटी के exam controller doctor Subhashish Dutta की ओर से इस बारे में नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जो मैं आपको वीडियो में आगे भी दिखाने वाला हूं। इसमें बताया गया है कि यूनिवर्सिटी ने यूजी और पीजी के फाइनल सेमेस्टर छात्रों को रिजल्ट पब्लिश कर दिया गया है। रिजल्ट यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है, जिसमें एसजीपीए स्कोर दिया गया है। एग्जाम कंट्रोलर की ओर से कहा गया है कि कोरोना महामारी को देखते हुए यूनिवर्सिटी ने मूल्यांकन का जो वैकल्पिक व्यवस्था लागू की थी उसके आधार पर ही रिजल्ट है वो तैयार किया गया है। MAKUT पहली स्टेट यूनिवर्सिटी है जिसमें यूजीसी की गाइडलाइन के बाद भी बिना एग्जाम कराए अपने छात्रों को रिजल्ट जारी किया गया है। दूसरे राज्य के विश्वविद्यालय और उनके अधिकारों पर क्या असर पड़ेगा दोस्तों, यह बहुत बड़ी देखने वाली बात होगी। इसमें आप देख सकते हैं यूनिवर्सिटी ने यह फॉर्मूला अपनाया, यूनिवर्सिटी ने अस्सी बीस के फॉर्मूले को रिजल्ट तैयार किया है। अस्सी फीसदी अंक सेमेस्टर के दौरान के चले असेसमेंट के आधार पर दिए गए हैं। इसमें पिछहत्तर फीसदी असेसमेंट और पाँच फीसदी है वो अटेंडेंस शामिल है। लॉकडाउन के दौरान सभी की अटेंडेंस ऑनलाइन क्लास मानी गई है। बाकी बीस फीसदी अंक है जो असाइनमेंट्स के आधार पर दिए गए हैं। एक या एक से ज़्यादा बैक पेपर वाले छात्रों को पिछले परफॉर्मेंस के आधार पर ग्रेड ग्रेस मार्क्स देकर के उनकी डिग्री पूरी कराई गई है। यूनिवर्सिटी ने रेगुलर और सभी बैक पेपर वाले छात्रों के लिए फॉर्मल एग्जाम देने का विकल्प खुला रखा है। कोई छात्र अपने मार्क्स अपग्रेड कराना चाहता है तो परिस्थितियां सामान्य होने पर है वो परीक्षाएं देकर अपना रिजल्ट अपडेट करा सकता है। अब दोस्तों यह आप देख सकते हैं वो ऑफिशियल नोटिस आपके सामने है जो Maulana Abul Kalam Azad university of technology West Bengal ने दोस्तों आज जारी किया है। ये देख सकते हैं दोस्तों notification, it is notified for information of all students and the principal directors of all the affiliated college of MAKAUT West Bengal that the results of all final year student of UG and PG course of even semester evaluation 2020 1920 are published. The results are available in the website. यानी दोस्तों आप इस वेबसाइट के माध्यम से भी अपना है वो रिजल्ट है वो देख सकते हैं। नीचे दोस्तों आप देख सकते हैं जो आपके कंट्रोलर ऑफ एग्जामिनेशन है डॉक्टर सुभाषिस दत्ता जी, उनके सिग्नेचर ये नोटिस दोस्तों जारी कर दिया गया है। अब हम दोस्तों भारत के जितने भी अन्य विश्वविद्यालय और कॉलेज हैं उनसे भी दोस्तों यही निवेदन करते हैं कि जिस प्रकार से Maulana Abul Kalam Azad university of technology West Bengal ने विद्यार्थी हितों में फैसला लिया है, वैसे ही अन्य विश्वविद्यालय भी विद्यार्थी हितों में फैसला लेते हुए फाइनल ईयर के विद्यार्थियों को भी प्रमोट करें। हम लगातार केंद्र सरकार, एमएचआरडी मिनिस्ट्री, यूजीसी और सभी राज्य सरकारों से ये अपनी ओर से रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि विद्यार्थियों के स्वास्थ्य और सुरक्षा को प्राथमिकता देते हुए जो यूजीसी द्वारा जारी किया गया निर्णय उसको वापस लिया जाना चाहिए और विद्यार्थियों को बिना परीक्षा अगली कक्षा में है वो प्रमोट कर दिया जाना चाहिए। विश्वविद्यालय और कॉलेज से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी, कोई भी अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे अपने चैनल Garima Bothara को। मैं हूं ऋतिक बोथरा। वीडियो अच्छा लगा हो तो अधिक से अधिक शेयर जरूर करें।